दोस्तो आज की इस वीडियो का टॉपिक आप लोगों का फैवरिट रहने वाला है विकोज आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको टॉप फाइब बेस्ट अपकमिंग बाइक बताने वाली है जो की इंडियन 2-wheeler market में बहुत जल लौँच होने वाली है बहुत सारे लोग कमेंड करते हैं की भाई इंडियन 2-wheeler market में 2023 के अंदर कौन-कौन सी बाइक जो है लौँच होने वाली है लाइक अपकमिंग कौन-कौन सी बाइक आने वाली है दोस्तो इस लिस्ट की फस्ट बाइक रहती है जो कि इंडियन टूइलर मार्केट में लाउंच होने वाली है बजाज की तरफ से NS200 का नेकजनिस्टन मॉडल इंडियन टूइलर मार्केट में बजाज NS200 काफ़ अच्छी बाइक है बजाज की तरफ से अपग्रेट करने के काफ़ी ज़्यादा जरूरत है और बजाज ने इस बाइक को अपग्रेट करकर लाइक NS200 को इंडियन टूइलर मार्केट में जो एविलेबल है उसको ही लाइक ब्राजिल के अंदर डूमिनाइट 200 के नाम से लाँच भी कर दिया है जिसके अंदर काफ़ इच्छे न्यू प्रीमियम फीचर एड़ किये गए है तो डेफिनिटली ये बाइक बजाज की तरफ से नेक जनिसन मॉडल नेक जल्दी ही लाँच होने वाली है जिसके अंदर आपको डेफिनेटली फ्रेंट में अपसाइड डाउन फ्रेंट फ्रेंट फोक्स तो देखने को मिलेंगे जिसकी कलर स्कीन का कोई भी लाइक किलियर नहीं है लेकिन ब्राजील वाजे मॉडल के अंदर आपको सिल्वर कलर के फ्रेंट में आपको अपसाइड डाउन फ्रेंट फोक्स देखने को मिलेंगे लेकिन कलर की कोई कंफर्म नहीं है अभी कि आपको सिल्वर कलर देखने को मिलेगा और बाइक के अंदर आपको All LED Lights का Setup देखने हो मिलेगा, जैसे कि अभी आपको Halogen देखने हो मिलता है, लेकिन Next Generation Model के अंदर आपको All LED Lights का Setup देखने हो मिलेगा, जिसमें आपको Front में LED Headlight देखने हो मिलेगी, साथ ही आपको Tail Light भी LED देखने हो मिलेगी, और आपको front and rear दोने आपको indicator जो है LED देखने को मिलेंगे बाइक के अंदर आपको instrument console में like digital प्लस analog टाइप का console देखने हो मिल सकता है और आपको fully digital analog console भी देखने को मिल सकता है जिसके अंदर आपको all basic reminder feature देखने हो मिलेंगे साथ ही आपको mobile Bluetooth connectivity वाले connected feature भी offer कर सकता है बजाज बाइक के अंदर आपको newly designed graphics and बाइक के अंदर आपको newly stickering side panel बगेरा new देखने को मिलेंगे बाइक के looks आपको थोड़े से different देखने को मिल सकते हैं current NS200 model के according and overall बाइक के price में आपको थोड़ा सा different देखने हो मिलेगा because bike के अंदर आपको काफे च्छे premium feature add के जाएंगे तो definitely bike के price जो है 8-10,000 increase आपको देखने हो मिलेंगे तो दोस्तों आप इस bike का wait कर सकते हैं बजाज इस bike को बहुत जल्द Indian two wheeler market में launch करने वाला है बात करते हैं next bike के बारे में जो कि रहती है दोस्तों Yama की MT 125 इंडियन two wheeler market में MT 15 काफी ज़्यदा popular bike है इस bike की काफी ज़्यदा sale भी इंडियन two wheeler market में होती है लेकिन Yama lover कुछ ऐसे हैं जो कि like MT 15 को effort नहीं करते है because MT 15 काफी ज़्यदा costly bike रहती है तो Yama बहुत जल्द MT 125 को launch करने वाला है अपनी सारी audience को cover करने के लिए middle class के लोग भी MT 125 को purchase कर पाएंगे जिसके अंदर आपको look design same as it is वही देखने को मिलेगा जैसे कि आप official video के अंदर देख भी पा रहे होंगे recently Yama ने international market के अंदर MT 125 को upgrade करके launch किया है जिसके अंदर आपको 5 inch का TFT color display instrument console देखने को मिलता है जिसके अंदर सारे basic reminder feature देखने को मिलते हैं overall MT 125 के अंदर आपको look wise कोई भी change देखने को नहीं मिलेगा 11.5 Nm 10 के असपास torque देखने को मिलेगा 6 gear speed box transmission के साथ bike में आपको feature थोड़े से कम देखने को मिलेंगे front में आपको 41 mm के upside down telescopic fan focus ही देखने को मिलेंगे but black color के offer कर सकता है like Yama बाकी bike के look design chase ही आपको same वही देखने को मिलेंगे जो कि आपको MT 15 version 2 में देखने को मिलते हैं bike के अंदर आपको lighting setup में like indicator halogen देखने को मिलेंगे because bike के price काफी जदा आपको affordable देखने को मिलेंगे तो कुछ feature जो है आपको miss like देखने को मिलेंगे bike के अंदर front में आपको वही headlight देखने को मिलेगी LED tail light भी आपको LED offer की जाएगी indicator आपको halogen देखने को मिलेंगे tired section आपको as it is same वही देखने को मिलेंगे single channel ABS देखने को मिलेगा and आपको like disc plate दौनों में आपको वही देखने को मिलेंगी जो कि MT 15 V2 के अंदर आपको देखने को मिलती है same as it is वही आपको देखने को मिलेंगी बाकी यह bike आपको mileage काफी अच्छा provide करा देगी यह bike आपको 50 to 55 km per liter का mileage बड़े अराम से आपको provide करा देगी color scheme आपको new देखने को मिलेगी बाकी bike के price के बारे हम बात करें दोस्तो इस bike के price आपको 1,35,000 F1,40,000 के आसपास action room देखने को मिलेंगे और अल यह bike आपको 1,50,000, 1,60,000 के आसपास देखने को मिल सकती है on road ओके बाकी दोस्तों MT125 का कौन-कौन वेट कर रहा है comment section में जरूर बताएं बात करते हैं next bike के बारे में जो की रती है बजाज की तरफ से RS200 Indian two wheeler market में बजाज one on one अपनी bikes को launch भी कर रहा है अपग्रेड भी कर रहा है लेकिन RS200 काफी जिदा popular bike है बजाज की तरफ से इस bike की अभी तक कोई भी अपग्रेड नहीं आई है और बहुत सारे लोग इस bike के अपग्रेड लाइक बजाज RS200 के next generation model का वेट कर रहा है bike के अंदर आपको काफ एच्छी power देखने को मिलती थी लेकिन कुछ feature bike के अंदर मेस किये गए थे जो कि अब Indian two wheeler market में बजाज RS200 को अपग्रेड करने का वक्त आ गया है बजाज की तरप से यह bike जल्दी ही Indian two wheeler market में launch करने वाला है बजाज bike के अंदर premium feature आपको देखने को मिलेंगे step बई आपको step में आपको सारे जो है अपग्रेड बताने वाला हूँ bike में आपको all led lights का setup देखने हो मिलेगा newly design color scheme and graphics new देखने को मिलेगे side panel भी आपको काफी जदा like different देखने हो मिलेगे oral bike का look आपको काफी जदा aggressive देखने को मिलेगा riding boys bike के अंदर आपको काफी sporty type की देखने को मिलेगी साथी bike के अंदर आपको fully newly designed instrument console देखने हो मिलेगा जिसके अंदर आपको like mobile bluetooth connectivity वाले सारे connected feature देखने हो मिलेंगे bike में आपको dual channel ABS पहले भी देखने को मिलता था इस बार भी देखने हो मिलेगा tire section आपको same देखने को मिलेंगे and bike के अंदर आपको like technological या advanced feature extra देखने हो मिलेंगे इसमें जिसकी विएसे bike के price में आपको थोड़ा सा different देखने हो मिलेगा बाकी bike के front में आपको upside down friend folks देखने हो मिलेंगे bike में आपको traction control, quick shifter, ABS यह सारे feature देखने हो मिलेंगे assistance lever clutch भी देखने हो मिलेगा इस bike के price आपको 10,000 increase देखने हो मिलेंगे current model के according because bike के अंदर आपको काफ़े अच्छे new premium feature देखने हो मिलेंगे bike market में बजाज जल्दी ही launch करने वाला है और यह bike आपको 2023 के अंदर ही आपको Indian two wheeler market में देखने को मिल जाएगा इसका next generation model तो इस bike का भी आप wait कर सकते हैं बागी comment section में जलूर बता है RS200 कवेट कौन कौन कर रहा है बात करते हैं next bike के बारे में जो कि रहती है होंडा की तरप से जो कि international market के अंदर available है होंडा की CB125R 125cc की यह naked street fighter अगर Indian two wheeler market में होंडा launch कर देता है तो दोस्तों काफी एच्छा platform set कर सकती है काफी ज़्यदे chances इस bike के 2023 के अंदर launch होने के अंदा की तरप से step by step में आपको सारे feature explain करता हूं with price ओके सबसे पहले बात करें bike के looks designer style के बारे में तो आप देख सकते हैं इसमें आपको round ship में headlight देखने को मिलेगी and bike के अंदर आपको split seat देखने हो मिलेगी bike के naked look की वे से bike के अंदर आपको riding position काफी इदर comfortable देखने हो मिलेगी bike में आपको काफी इच्छी power देखने हो मिलेगी इसमें आपको 124.9cc का liquid cool four stock four bulb dosc single cylinder engine देखने हो मिलेगा जिसके अंदर आपको maximum power 14.7 hp के देखने हो मिलेगी 11.6 newton का आपको torque देखने हो मिलेगा B6 compliant engine के साथ आपको six speed gearbox देखने को मिलेगे bike में आपको front में काफी इच्छे 41 mm के upside down front forks देखने हो मिलेगे rear part में आपको pre-loaded adjustable mono shock suspension देखने को मिलेगे और और बाइक के अंदर आपको काफी इच्छे dimensions देखने हो मिलेगे 10.1 liter की fuel tank capacity देखने हो मिलेगी digital type का fully आपको instrument console देखने हो मिलेगा bike के अंदर आपको all led lights का setup काफी इच्छे new super wide tubeless tire bike में आपको dual channel ABS का option देखने हो मिलेगा इसमें जो tire section आपको 17 inch के allowable के साथ tubeless tire देखने हो मिलेगे bike बड़े आराम से आपको 45-50 kmpl का mileage प्रोवाइड करा देगी काफी अच्छी new आपको color scheme देखने हो मिलेगी दोस्तों Honda की तरप से यह bike बहुत जल्दा आ सकती है market के अंदर और यह bike आ गई तो काफी अच्छा platform सेट करेगी because 125cc की bike है तो price आपको काफी अफ़र्डवल देखने हो मिलेंगे तो हर category के like लोग इस bike को purchase कर सकते हैं like middle class के भी लोग इस bike को easily purchase कर लेंगे bike के एक शोरूम price आपको 125,000 के आसपास देखने हो मिलेंगे यह bike भी आपको like 1,40,000 या फिर 1,50,000 के आसपास देखने हो मिलेगे on road ओके तो इस bike को भी आप purchase कर सकते हैं कौन-कौन Honda की CB 125R का wait कर रहा है comment section में जरूरू बताएं बात करते हैं next bike के बारे में जो की रहती है Honda की ही तरप से Honda की CBR 150R एक sports segment की bike है Honda लावर इस bike का तो काफी time से wait कर रहा है इडियन 2-wheeler market में लेकिन अभी तक इस bike की like Honda की तरप से launch नहीं किया गया है because अगर Honda इस bike को launch कर देता है तो जो की Yamaa की तरप से काफी सारी sports bike जो available है उनको काफी ज़धा tough competition दे सकती है यह bike, because bike का look आपको काफी इच्छा देखने को मिलता है International market के अंदर इस bike के काई सारे variant available है लेकिन Indian 2-wheeler market के अंदर इस bike का एक भी variant available नहीं है Honda की तरप से, बहुत सारे लोग इसी वेट कर रहे है Honda इस bike को अब जल्दी ही launch करने वाला है Because Indian 2-wheeler market में काफी इदर competition की रियेट हो रहा है तो Honda अपनी sports segment की 150cc की Honda CBR 150R को जल्दी ही launch करने वाला है जिसके एक शोरूम प्राइज आपको 1,55,000 के असपार्थ देखने हो मिलेंगे Aural Yamaki R15 series से इस bike के price जो काफी इदर affordable देखने को मिलेंगे Bike के price के बारे में मैं आपको explain करी दिया है On road ये bike आपको 1,80,000 के असपार्थ देखने हो मिलेगी Bike में आपको like 149cc का engine देखने हो मिलेगा जो की काफी अच्छी आपको power provide कराएगा Like 16.9 HP की 13.7 intermittent का आपको torque 6-speed gearbox transmission देखने हो मिलेंगे इसमें आपको 4 valve देखने को मिल जाएंगे साथी आपको 13.7 intermittent का आपको torque देखने हो मिलेगा Bike में आपको assistance sleeper clutch offer किये जाएगा काफी अच्छी premium feature देखने हो मिलेंगे Front में inverted telescopic front fork suspension देखने हो मिलेंगे साथी bike के rear part में आपको monosock preloaded adjustable suspension देखने हो मिलेंगे Bike में आपको काफी अच्छी dimension देखने हो मिलेंगे Toyota की fuel time capacity देखने हो मिलेगी Fully digital type का instrument console cluster देखने हो मिलेगा All LED lights का setup देखने हो मिलेगा Dual channel AVS का option भी देखने हो मिलेगा काफी अच्छे newly super wide tubless tire देखने हो मिलेंगे Bike के looks, design style काफी ज़्यदा आपको aggressive देखने हो मिलेंगे साथी आपको riding position भी काफी ज़्यदा aggressive देखने हो मिलेगी इस bike के अंदर आपको काफी अच्छे aerodynamics देखने हो मिलेंगे जिसकी विसे riding की करते समय आपको top speed में काफी ज़्यदा improvement देखने हो मिलेगा overall Honda की CBR150R, Yamaha series की like Yamaha की R15M, R15B4 इन bikes को काफी अच्छे top competition create कर सकती है बागी दोस्तो Honda की CBR150R का कौन-कौन वेट कर रहा है कमेंट सक्षन में ज़रूर बताएं यह पांचो बाइक दोस्तों Indian two wheeler market में कभी भी launch कर सकती है कमपनिया आप इन में से कौन-कौन सी बाइक का वेट कर रहा है कमेंट सक्षन में ज़रूर बता है अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज वीडियो को like कर देना आप मारे चैनल पर नए आये हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिए विकॉज इन वाइस से लेटेट अपडेट हम आपको सबसे पहले अपने यूट्यूब चैनल पर देंगे ओके बाकी मिलते हैं आप से लेट एक ऐसी नए इंट्रेस्टिंग और अपडेटेट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई एंड टेक कियर